जय हिंद दोस्तों, आज हम देखेंगे क्लास टेंथ का chapter from the Diary of Anne Frank. So let's start. This is a story of young girl named Anne Frank. ये जो कहानी है एक लड़की की है जिसका नाम है Anne Frank. The story is based on her diary. ये जो कहानी है उसके डायरी पर आधारित है। Anne Frank was a Jewish girl. Anne Frank एक जीविश लड़की थी। She was born on 12 June 1929। उसका जन्म 12 जून 1929 को हुआ था। एट that time, उस समय Nazis had power in German. उस समय जर्मनी में, जर्मनी के पास जो था वो पावर था, जर्मनी में नाजिस के पास पावर था, ठीक। So she had to go into hiding to avoid Nazis. और नाजिस लोग जो थे वो जीविश लोगों का दुश्मन था, ठीक ना। वे लोग जीविश लोगों को देखना पसंद नहीं करते थे, वे लोग जहाँ भी देखते थे जीविश लोगों को वो मार देते थे। इसलिए क्या होता है कि at that time Nazis had power in Germany, तो उस समय जर्मनी में नाजिस के पास पावर था। So she had to go into hiding to avoid Nazis. इसलिए ना, नाजिस से बचने के लिए उसे क्या करना पड़ा, she had to go into hiding, इसे छिपा हुआ जगह में जाना पड़ा, ठीक ना। तो नाजिस से बचने के लिए वे लोग छिप के रहते थे। She had a nice family but she didn't have any close friend. तो जो एनी फ्रैंक का था वो फैमिली बहुत ही अच्छा था, बट उसके पास कोई भी क्लोज फ्रेंड्स नहीं था, कोई भी अच्छा दोस्त, क्लोज दोस्त नहीं था। Annie was admitted to the Montessori nursery school. Annie का एडमिशन हुआ कहाँ पर, तो मॉन्टेसरी नर्सरी स्कूल में। She stayed there until she was six. और जब तक वह सिक्स की थी तब तक वो वहीं स्कूल में रही। On her thirteen birthday one of her friends gifted her a diary. उसके तेरहवें जन्मदिन पर किसी ने उसको क्या किया, एक डायरी गिफ्ट किया। She named her diary Kitty. और इसलिए उसने यानी कि एनी ने अपनी डायरी का नाम रख दिया Kitty. She was an intelligent girl. वो एक क्या थी, बहुत ही इंटेलिजेंट लड़की थी। But she had no friends with whom she can express her feelings. लेकिन उसके पास कोई भी दोस्त नहीं था जिससे कि वो अपना फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर सके, व्यक्त कर सके, अपनी भावनाओं को बता सके। She went on thinking.
इसलिए वह सोचती रही। Then she realise that, इसलिए तब उसने महसूस की that paper has more patience than people, कि पेपर के पास यानी कागज़ के पास लोगों से अधिक पेशेंस है, धैर्य है। She realise that when he when we talk to people they got bored very soon. वो महसूस कर कि जब हम लोग लोगों से बात करते हैं तो they got bored very soon, और बहुत ही जल्द क्या होती है, बोर हो जाते हैं। When they got get bored they become inattentive, और ज-, अगर वे बोर हो गए तो फिर वो ध्यान नहीं देते हैं, इनअटेंटिव हो जाते हैं, यानी कि ध्यान नहीं देते हैं। And they refuse to listen और they leave the place, और तब वो हमारे बातों को सुनने से इनकार कर देते हैं या फिर वे जगह को छोड़ के चले जाते हैं। Their patience is exhausted very soon, their patience is exhausted very soon, उसका जो धैर्य है वो ही जल्दी समाप्त हो जाता है। The power of their patience is very low, और लोगों का जो पेशेंस का जो पावर होता है बहुत ही कम होता है। But when we write on paper they never get bored, लेकिन जब हम लोग पेपर पर लिखते हैं वो कभी भी बोर नहीं होता है। We may go on writing pages after pages, हम लोग पेपर में पेज की पेज दर पेज नहीं, मैं जितना पेज चाहे हम लोग उतना पेज लिख सकते हैं। Paper never asked us to stop writing, paper हमसे कभी भी ये नहीं बोलता है कि लिखना बंद कर दो। People refuse to listen our thoughts and feeling but paper can't. लोग जो है हमारा थॉट्स, हमारा भावनाओं को, हमारे विचारों को सुनने से इनकार कर देता है। बट पेपर कांट, लेकिन पेपर ऐसा नहीं कर सकता। Paper is the best companion, इसलिए पेपर जो है वो सबसे अच्छा साथी है। So she decided to write a diary, इसलिए उसने निर्णय लिया कि वो एक डायरी, डायरी में लिखेगी। She wrote about daily events, her thoughts, school grades and other events E T C. और वो उस डायरी में क्या लिखती थी, तो डेली का इवेंट लिखती थी, अपना विचारों को लिखती थी, ठीक ना, स्कूल का ग्रेड कितना आया वो लिखती थी, और जो भी एक्स्ट्रा इवेंट होता था वे सब उस डायरी में लिखती थी। Annie was an intelligent girl, Annie क्या थी, एक इंटेलिजेंट लड़की थी। But she talk too much in the class, लेकिन वह क्लास में बहुत अधिक बोलती थी। Mister Keesing was her math teacher, Mister Keesing उसका मैथ टीचर था। So Mister Keesing asked her to write an essay इसलिए मिस्टर केसिंग ने उससे बोला write an essay on a chatterbox as a punishment. तो वो क्लास में बहुत अधिक बकती थी, बोलती थी, इसलिए मिस्टर केसिंग ने इसको क्या किया, एक होमवर्क दे दिया एक पनिशमेंट के रूप में कि ऐसे लिखने के लिए, किस पर, एक चैटर बॉक्स पर। चैटर बॉक्स क्या होता है, जो बहुत अधिक बोलने वाला बॉक्स, ठीक ना, बहुत अधिक जो बोलता है उसको बोलते हैं हम लोग चैटर बॉक्स। तो उस पर उसने ऐसे लिखने दे दिया किसको, एनी को। Annie wrote that talking was a student trait. Annie जब ऐसे में लिखती है कि बोलना तो स्टूडेंट का गुण है। And she could not cure this habit, और वह इस आदत को, हैबिट को क्योर नहीं कर सकती, ठीक नहीं कर सकती। <clears throat> Because she had inherited it from her mother, क्योंकि यह जो गुण है वो अपने माँ से ली है, इसलिए वो इस इनहेरिटेड वाला गुण को वो क्योर नहीं कर सकती। But Annie did not stop talking much in the class. Punishment मिलने के बाद भी एनी जो है क्लास में बोलना कम नहीं की। Mister Keesing again gave her another essay to write on quack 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 said Mister Chatterbox. Mister Keesing ने फिर से उसे एक और एसे दे दिया लिखने के लिए, किस पर, तो उसका इस बार जो टाइटल था वो था quack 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 said Mister Chatterbox, ठीक ना। एक क्वैक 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 किसका आवाज़ है, तो ये डक की आवाज़ को हम बोलते हैं क्वैक क्वैक क्वैक, ठीक। तो इस बार इस पर दे दिया उसको लिखने के लिए। She decided to write the essay in verse. तो वो निर्णय लेती है कि इस बार वो जो एसे लिखेगी वो वर्स में लिखेगी, यानी कि पोएम के फॉर्म में लिखेगी। So she took help of a friend Sene, because Sene was good in poetry. इसलिए वो इस बार हेल्प ली किसका, अपने फ्रेंड का, उसका नाम क्या था, सेने, जो कि पोएट्री में बहुत ही अच्छे थे। Mister Mister Keesing always try to play a joke on her, so Annie decided to write this poem on Mister Keesing. Mister Keesing हमेशा जो है वो एनी पर उस पर यानी कि मजाक करता था, ठीक ना। इसलिए इस बार एनी डिसाइड की कि नहीं, इस बार जो है वो मिस्टर केसिंग के ऊपर ही पोएम लिखेगी, वो ऐसे को लिखेगी, और वो भी किस पर, वर्स पर, यानी कि पोएम के फॉर्म में। इसलिए उसने अपने दोस्त एन किससे, तो सनी से मदद ली, हेल्प ली। Annie wrote poem, it was, Annie एक पोएम लिख दी, ठीक है ना। और it was किसके बारे में थी, जो पोएम था वो किसके बारे में था? तो it was about a mother duck and father swan with three babies duckling, ठीक ना। और ये पोएम किसके बारे में था? तो इसमें पोएम में था एक मदर डक था और फादर स्वान था, यानी कि वो डक, ठीक ना, बत्तख था एक माँ और स्वान यानी फादर था उसका स्वान, उसका तीन बच्चे थे। The father beat the duckling to death because they quacked too much, ठीक ना। और उसने उसने लिखी कि फादर जो है यानी स्वान जो है वह तीनों डकलिंग को मार मार के मार दी, ठीक ना। क्यों? क्योंकि वो बहुत अधिक बोलती थी इसलिए। बस ये पोएम लिख के दे दिया। Mister Keesing understood the poem. Mister Keesing जब इस पोएम को पढ़ा तो वह समझ गया, ठीक ना, कि वह क्या कहना चाह रही है। Thereafter he never punished her again. उसके बाद उसने कभी भी उसे दोबारा पनिशमेंट नहीं दिया। इससे स्पष्ट होता है कि एनी जो थी बहुत ही इंटेलिजेंट गर्ल थी। बस समझ में आ गया। Thank you.